Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास मैथ NCERT के चैप्टर नंबर थ्री की एक्सरसाइज 3.1 के क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व करेंगे। फोर्थ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है, examine the table, each figure is divided into triangles and the sum of the angles deduced from that. आप इस टेबल में चेक कर सकते हैं स्टूडेंट्स कि हमें अलग-अलग तरह की फिगर्स दी गई हैं। जैसे कि यहाँ पर एक ट्रायंगल दिया गया है जिसमें नंबर ऑफ साइड्स थ्री होती हैं और यहाँ पर हमें यह भी बताया गया है कि ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। यहाँ पर हमें क्वाड्रिलेटरल दिया गया है जिसमें नंबर ऑफ साइड्स फोर हैं और हमें यहाँ पर यह भी बताया गया है कि क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल्स का सम हम कैसे निकाल सकते हैं। इस एक्सरसाइज की बेसिक वीडियो में हमने आपको समझाया था स्टूडेंट्स कि अगर आपसे कहा जाए कि एक पॉलीगॉन है जिसमें नंबर ऑफ साइड्स फोर हैं तो इस पॉलीगॉन के चारों एंगल्स का सम आप कैसे निकालेंगे। तो इसके लिए आप एक ब्रैकेट में फोर में से माइनस करेंगे टू को और इसे मल्टीप्लाई कर देंगे 180 डिग्री के साथ और इससे आपको जो आंसर मिलेगा वही इस क्वाड्रिलेटरल के यानी कि चार साइड वाले पॉलीगॉन के चार एंगल्स का सम होगा। अगर आप फोर में से माइनस करेंगे टू को तो आपको टू मिलेगा और उस टू को अगर आप मल्टीप्लाई कर देंगे 180 डिग्री के साथ तो आपको मिलेगा 360 डिग्री, यानी कि चार साइड वाले पॉलीगॉन के चारों एंगल्स का सम होता है 360 डिग्री। ऐसे ही अगर आपसे कहा जाए कि एक पॉलीगॉन है जिसमें नंबर ऑफ साइड्स फाइव है और आपको इस फाइव साइड्स वाले पॉलीगॉन के पांचों एंगल्स का सम बताना है तो वो आप कैसे बताएंगे? आप ब्रैकेट में फाइव में से माइनस करेंगे टू को और इसे मल्टीप्लाई कर देंगे 180 डिग्री के साथ और इसे कैलकुलेट करके जो आंसर आएगा वही इस फाइव साइड्स वाले पॉलीगॉन के पांचों एंगल्स का सम होगा। ऐसे ही अगर आपसे ये पूछा जाए कि सिक्स साइड्स वाले पॉलीगॉन के सिक्स एंगल्स का सम बताइए तो उसके लिए आप ब्रैकेट में सिक्स में से माइनस करेंगे टू को और इससे जो आंसर आएगा उसे मल्टीप्लाई करेंगे 180 डिग्री से। और इसके बारे में हमने इस एक्सरसाइज की बेसिक वीडियो में आपको डिटेल में समझाया है। इसके बाद हमसे कहा गया है what can you say about the angle sum of a convex polygon with number of sides, और ए पार्ट में हमें दिया गया है सेवन।
इसका यह मतलब है कि एक सेवन साइड्स वाला पॉलीगॉन है और हमें यह बताना है कि इस सेवन साइड्स वाले पॉलीगॉन के सेवन एंगल्स का सम कितना होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे the sum of the angles of a polygon of seven sides is equal to, और यहाँ पर हम ब्रैकेट में सेवन में से माइनस करेंगे टू को और इसे मल्टीप्लाई कर देंगे 180 डिग्री के साथ। और जब आप सेवन में से माइनस करेंगे टू को तो आपको मिलेगा फाइव, तो यहाँ पर आप लिखेंगे फाइव, मल्टीप्लाई का साइन एज इट इज आ जाएगा और 180 डिग्री भी एज इट इज आएगा। अब यहाँ पर हमें मिल गया है 5 मल्टीप्लाई बाय 180 डिग्री, और जब आप 5 को मल्टीप्लाई करेंगे 180 डिग्री के साथ तो आपको मिलेगा 900 डिग्री। तो यहाँ पर आप लिखेंगे 900 डिग्री, यानी कि सेवन साइड्स वाले पॉलीगॉन के सेवन एंगल्स का सम होता है 900 डिग्री। बी पार्ट में हमें पॉलीगॉन की नंबर ऑफ साइड्स दी गई है 8, यानी कि हमें यह बताना है कि 8 साइड्स वाले पॉलीगॉन के 8 एंगल्स का सम कितना होता है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे the sum of the angles of a polygon of 8 sides is equal to, और यहाँ पर हम ब्रैकेट में 8 में से माइनस करेंगे 2 को और इसे मल्टीप्लाई कर देंगे 180 डिग्री के साथ। और जब आप 8 में से माइनस करेंगे 2 को तो आपको मिलेगा 6, तो यहाँ पर आप लिखेंगे 6, मल्टीप्लाई का साइन एज इट इज आ जाएगा और ये 180 डिग्री भी एज इट इज आएगा। अब यहाँ पर हमें मिल गया है 6 मल्टीप्लाई बाय 180 डिग्री, और जब आप 6 को मल्टीप्लाई करेंगे 180 डिग्री के साथ तो आपको मिलेगा 1080 डिग्री। तो यहाँ पर आप लिखेंगे 1080 डिग्री, यानी कि 8 साइड्स वाले पॉलीगॉन के 8 एंगल्स का सम होता है 1080 डिग्री। सी पार्ट में हमें नंबर ऑफ साइड्स दी गई है 10, यानी कि हमें यह बताना है कि 10 साइड्स वाले पॉलीगॉन के सभी एंगल्स का सम कितना होता है। इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं कि 10 साइड्स वाले पॉलीगॉन के 10 एंगल्स का सम कितना होता है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे the sum of the angles of a polygon of 10 sides is equal to, और यहाँ पर हम ब्रैकेट में 10 में से माइनस करेंगे 2 को और इसे मल्टीप्लाई कर देंगे 180 डिग्री के साथ। और जब आप 10 में से माइनस करेंगे 2 को तो आपको मिलेगा 8, तो यहाँ पर आप लिखेंगे 8, मल्टीप्लाई का साइन एज इट इज आएगा और 180 डिग्री भी एज इट इज आ जाएगा।
अब यहाँ पर हमें मिल गया है 8 मल्टीप्लाई बाय 180 डिग्री और जब आप 8 को मल्टीप्लाई करेंगे 180 डिग्री के साथ तो आपको मिलेगा 1440 डिग्री। तो यहाँ पर आप लिखेंगे 1440 डिग्री, यानी कि 10 साइड्स वाले पॉलीगॉन के 10 एंगल्स का सम होता है 1440 डिग्री। डी पार्ट में हमें नंबर ऑफ साइड्स दी गई है एन। एन एक वेरिएबल है, यानी कि हमें यह पता करना है कि एन साइड्स वाले पॉलीगॉन के एन एंगल्स का सम कितना होगा। या इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं कि एन साइड्स वाले पॉलीगॉन के सभी एंगल्स का सम कितना होगा। तो जैसे अभी तक हमने इस क्वेश्चन के पहले तीन पार्ट्स को सॉल्व किया है, वैसे ही हम इस पार्ट को भी सॉल्व करेंगे। तो यहां पर हम लिखेंगे the sum of the angles of a polygon of n sides is equal to, और यहां पर ब्रैकेट में हम लिखेंगे n minus two multiply by one hundred eighty degree. जब हमें सेवन साइड्स वाले पॉलीगॉन के सभी एंगल्स का सम चाहिए था तो ब्रैकेट में हमने लिखा था सेवन माइनस टू। जब हमें एट साइड्स वाले पॉलीगॉन के एंगल्स का सम चाहिए था तब हमने ब्रैकेट में लिखा था एट माइनस टू। और जब हमें टेन साइड्स वाले पॉलीगॉन के एंगल्स का सम चाहिए था तब हमने ब्रैकेट में लिखा था टेन माइनस टू। अब यहां पर हमें एन साइड्स वाले पॉलीगॉन के एंगल्स का सम चाहिए तो ब्रैकेट में हम लिखेंगे एन माइनस टू। अब क्योंकि एन एक वेरिएबल है तो हम एन में से टू को माइनस नहीं कर सकते, तो हम इस आंसर को यही छोड़ देंगे। यानी कि एन साइड्स वाले पॉलीगॉन के एंगल्स का सम है n minus two multiply by one hundred eighty degree. I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.